वैशनवी नेच्छल फार्म में एक बार और आपका स्वागत है अभी हम एक उसदिये पोधा के पास पहुची है इसका नाम भांग है आप देख सकते हैं इसमें डोपा पी नामक एक उसदिये गुन पाया जाता है जो हैपी हर्मोन के नाम से भी जाना जाता है इसको पीने से या खाने से जो खुसी हर्मोन का लेवल बढ़ने से खुसी महसूस होने लगता है और इनसान बिलकुल यह जो है निच्छुरल चीजों का एक बहुत बड़ा भरमार है इसका इस्तमाल हम लोग इनसान से लेके गायों में और कई परकार के बीमारियों में करते हैं तो आज ह हैं और कई बीमारियों से रच्छा भी करता है इनसान को और लेकिन गायों के लिए अगर गाय आपका खाना नहीं खा रहा है किसी कारण बस गाय आपका खाना नहीं खा रहा है तो आप गायों को जो है इसको खिला सकते हैं जिससे आपकी गाये खाना खाने लएगी और मुक जंगल जाड में अपने आप हो जाता है इसका आप इस्तमाल कर सकते हैं चलते हैं फाम पर गई अगर खाना नहीं खा रहे हैं तो इसको क्या है दो सो गराम भांग का पत्ता लेना है और उसमें सो गराम पचास गराम काड़ा नमक और पचास गराम सेंधा नमक और विक्सी में पीस के गोला बना लिजिए और इसको जो है दो दो गोली सुबा और साम खिला दे या उसके बाद गाय जो है बिलकुल खाना प्रमून का एक लेबल होता है उसको भी ये पढ़ाने का काम करता है तो कई प्रकार से ये मिनरल और बिटामिन भी जमीन से ले लेता है जिससे अगर गायों को खिलाएंगे तो काफी अच्छा आपको रिजल्ट आएगा और गाय स्वस्त रहेगी तो आप इसका इस्तमाल आपने आपको इस देश को केमिकल मुख्ट ड्रक्स मुख्ट दवाई मुख्ट या जो है फ़ी प्रकार के खबश्ट से खादों से मुख्ति दिला सकते हैं और गायों को उतना ज्यादा मिनरल प्रोटीन विटामिन मिल जाता है कि देख सकते हैं गाये खाने के लिए कितने बेचैन होते हैं और बहुत इजी से खा भी लेते हैं और आपका गायों को बहुत कम धास में इन सब पत्वों का मिलता है या आप इसका जो है बहुत नीजी तोर पे धर के आसपास से धूंद दर के खिला के इस्तमाल कर सकते हैं औ और बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा इनके बोड़ी के उपर आपके दूद के उपर धन्यवाद